स्मृती सिनहा भोचपुरी की वो खूपसूरत एक्ट्रेस हैं जिनkęी फिल्में आज भी दर्शक बहुत मिस करते हैं स्मृती सिनहा भले ही आजकल भोचपुरी डुपहले परदे से गायब हैं लेकिन उनके बारे में आज भी उनके फैंस जानना जाते हैं स्मृति सिन्हा इन दिनों कहां है और क्या कर रही है ये सारी बाते हम आपको बाद में बताएंगे लेकिन उनके बारे में उनके फिल्मी सफर के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको दे देते हैं ये हमें पता है कि आपको पता है लेकिन फिर भी आपको कुछ बाते ऐसी है जो स्मृती के बारे में पता नहीं है स्मृती मूलता बिहार की है बिहार से मुंबई वो आई थी पढ़ाई के लिए पर वो कहते हैं ना कि तकदीर आपको अपने मंजिल की तरफ खीच ही लाती है ठीक उसी तरह स्मृती को पहला ब्रेक बिना स्ट्रगल किये भोचपुरी सिनिमा में मुला उनकी पहली मूवी थी रंगीला बागू और फिल्म के डिरेक्टर और एक्टर थे बाली भले ही फिल्म चली लहो लेकिन पहले ही फिल्म से स्मृती ने भोचपुरी या दर्शकों के दिल पे अपनी छाप छोड़ दी थी स्मृती को असली पहचान भोचपुरी सुपस्चार खेसारी लाल यादो की पहली फिल्म और स्मृती की चौथी फिल्म से मिली यानि कि आप ये कह सकते हैं कि खेसारी लाल यादो की साजन चले ससुराल पहली मूवी थी तो स्मृती की वो चौथी मूवी थी इस मूवी से जहां रातो रात खेसारी लाल यादो सुपस्टार बने वहीं दूसरी तरफ स्मृती को भी दर्शुकों ने धेर सारा प्यार दिया दुलार दिया और भोजपुरिया की सुपर एक्ट्रसेस मिला कर खड़ा कर दिया वैसे स्मृती की जोड़ी निरहुआ और पवन सिंग के साथ भी पसंद की गई लेकिन सबसे ज़्यादा उन्हें खेसारी लाल यादों के साथ ही पसंद किया गया खेसारी लाल यादों के साथ फिल्म साजन चले ससुराल, साजन चले ससुराल 2 और फिल्म बंधन सुपर डुपर हिट रही फिल्म बंधन में तो इनकी एक्टिंग कुई तारीव जम कर हुई और दर्शकों ने भी फिल्म बंधन को स्मृती की बेस फिल्म में से एक करार दिया अब चलिए बताते हैं कि इंडीनों स्मृती है का वो अचानक से भूचपुरिया परदे से गायब कहा हो गए ये भूचपुरिया की सुपस्टार यानि कि आप इन्हें सुपस्टार जरूर कह सकते हैं क्योंकि जो करोडों दिलों पर राज करता है वो स्टार तो नहीं हो सकता है पैसे स्मृती के कातिलाना हसी को आज भी लोग बहुत मिस करते हैं खेर हम बातों के भाव को इधर उधर न ले जाते हुए आपको बताते हैं कि स्मृती ने दिल्ली के एक बिहारी बिजनस्मेंट से शादी कर ली है। और शादी करके ही वो वहाँ सेटल हो गई है। शादी के बाद स्मृती अपने शादी शुदा जीवन को बहुत इंज्वाई कर रही है। साथ ही उन्होंने मन बना लिया है कि वो अब फिल्मों में काम नहीं करेंगी। अपने पती के बिजनस में ही उनका हाथ बठाएंगी। वैसे स्मृती ने अपने माता पिता के सहमेती से उन्होंने लव कम अरेंज मेरज की। और अपने पती के साथ दिल्ली में वो सुखी वैवाहिक जीवन बिता रही है। हमारी ढेल सारी सुबकाम नाएं स्मृती के साथ है। पर भोजपुरिया दर्शकों के साथ साथ हम भी चाहेंगे कि स्मृति जल से जल भोजपुरिया परदे पर किसी अच्छे प्रोजेक के साथ वापसी करें भोजपुरी जगत की होट और मसालेदार कॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए साथ ही हमारे भोजपुरी के नए चैनल स्री डिजिटल मीडिया को भी आप अपना उतना ही प्यार दीजिए जितना आपने हमारे इस चैनल को दिया है हमारे नए चैनल स्री डिजिटल मीडिया को आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल से जुड़ी हुई सारी जानकारी हम अपने डिस्क्रिप्शन में आपको देंगे ताकि आप जल से जल हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे भुजपुरी जगत की होट और मसालेदार कॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना पिल्कुल ना भूले